ProfitMart एक फुल सर्विस स्टॉक ब्रोकर है, नाम है इसका ProfitMart. अब प्रॉफिट लेके आता है या प्रॉफिट को देता है ये मात, इस पर्टिकुलर रिव्यू में देखेंगे। किस तरह की सर्विस, ब्रोकरेज चार्जेस, अकाउंट लेवल के खर्चे, एएमसी क्या लेता है, मार्जिन क्या देता है, Trading Platforms कैसे चलते हैं, ये सब कुछ इस डिटेल रिव्यू में मिलेगा। आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों 2010 में ये शुरू हुआ था, फुल सर्विस स्टॉक ब्रोकर तब था, आज भी इसने फुल सर्विस का मॉडल ही रखा हुआ है। करीब चालीस हज़ार के अराउंड इसके क्लाइंट्स हैं और आज की शिकायतों की बात करें तो 0.06% के साथ इसके पास 28 शिकायतें हैं। इंडस्ट्री एवरेज ज़्यादा है 0.11, तो उस मामले में ये रिलेटिवली बेहतर दिखता है। बैकग्राउंड भी ठीक है, 10 साल के करीब हो चुके हैं तो विश्वास भी बन सकता है और चालीस हज़ार क्लाइंट एक अच्छा खासा नंबर है। मिड साइज़ का ब्रोकर इसको कह सकते हैं, स्मॉल नहीं है, स्मॉल टू मिड लेवल का आंका जा सकता है। अब ये तो बात हुई इसके बैकग्राउंड की। आज ये क्या कर रहा है, आज में अगर देखेंगे तो सबसे पहले देखेंगे कि ट्रेडिंग ऐप्स की परफॉर्मेंस कैसी है। ProfitMart आपको हर तरह का ट्रेडिंग ऐप प्रोवाइड करता है, जिसमें कि आपको मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम प्रॉफिट अप है, वेब एप्लीकेशन जिसको आप वेबसाइट पर जाके लॉगिन कर सकते हैं, नहीं तो टर्मिनल सॉफ्टवेयर जो आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर एक्सपर्ट लेवल के ट्रेडर्स उसका इस्तेमाल करते हैं। अब किस तरह से काम करते हैं ये भी देख लेते हैं। जहाँ तक बात है टर्मिनल एप्लीकेशन की, तो ये नेस्ट देता है, खुद का इनका ट्रेडिंग ऐप नहीं है, कस्टमाइज वर्जन रहेगा। नेस्ट में अच्छी बात यह है कि फ़ीचर्स बहुत होते हैं, इनफैक्ट इतने होते हैं तो कई बार कन्फ्यूजन हो जाता है। तो जो एक्सपर्ट लेवल का ट्रेडर है, मतलब उसको 5-6 साल हो चुके हैं ट्रेडिंग करते हुए, तो वो उसका अच्छे से इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन एक बिगिनर या इंटरमीडिएट ट्रेडर के लिए थोड़ी सी दिक्कत शुरुआत में हो सकती है समझने के लिए। परफॉर्मेंस लेवल के इशू नहीं आएंगे, स्पीड की कोई दिक्कत नहीं आएगी, जो जनरली छोटे मोटे बग्स होते हैं वो रहेंगे, तो उसका कोई ज़्यादा बड़ा दिक्कत नहीं है। लेकिन जहाँ तक समझने की बात है ऐप को कि किस तरह से चलती है, शुरुआत में थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन उसके बाद आप इसको अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको एक अच्छा यूआई, मतलब देखने में अच्छा नहीं मिलेगा, तो जो कस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं, लाइसेंस सॉफ्टवेयर होते हैं, उनका यही प्रॉब्लम होता है। कल को आपको कोई दिक्कत आती है तो आप इनकी टेक्निकल टीम को तो बोल देंगे सर्टेन लेवल पे, और वो मदद भी करेंगे। Customer Service हालांकि आगे कवर करते हैं, लेकिन उसके बेस पे ये कुछ ठीक नहीं कर पाएंगे, ये आगे ही आपकी फीडबैक को फॉरवर्ड करेंगे और नेक्स्ट की टीम इसको ठीक करेगी। यह है टर्मिनल। उसके बाद वेब एप्लीकेशन होती है जो इन्होंने खुद बनाई है। इसमें कुछ नहीं करना, लॉगिन करना है आपको और डायरेक्टली ट्रेडिंग कर सकते हैं। इसमें आपको उतने फीचर्स नहीं मिलेंगे जितने टर्मिनल में मिलते हैं, लेकिन सर्टेन लेवल पे watch list, order placement, multiple type of order, charts का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सब आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। फंडामेंटल एनालिसिस करना है तो उसमें आपको रेशियो एनालिसिस भी आप कर सकते हो।
अब बात आती है मोबाइल ऐप की, जो ज़्यादातर यूज़ होती है। इनकी नई एप्लीकेशन का नाम है प्रॉफिट अप। ये एप्लीकेशन हालांकि इनकी पहले भी एक ऐप थी, उससे तो बेटर है, लेकिन हैवी बहुत है। सैंतीस एम बी की फ़ाइल है जो कि रिलेटिवली ज़्यादा की जा सकती है। ज़्यादा इंस्टॉल नहीं हुए हैं, करीब पाँच हज़ार लोगों ने ही इसको अभी तक इंस्टॉल किया है और इसका अपडेट फ्रिक्वेंसी तीन चार से पाँच हफ्ते तक जा सकता है। इसमें अच्छी बातें हैं, इसका यूआई काफ़ी क्लीन है, फीचर्स ठीक ठाक मिलेंगे, हीट मैप्स हैं इसमें जो आपको मदद करते हैं जल्दी से डिसीजन लेने में। हीट मैप से क्या होता है ना कि कलर वलर, ग्रीन कलर आ गया मतलब स्टॉक बढ़ा है, रेड कलर आ गया तो स्टॉक गिरा है, ऑरेंज या येलो कलर आ गया कि वॉलेटिलिटी थोड़ा सा ओके ओके है, ज़्यादा वॉलेटिलिटी नहीं है। तो एक तरीके से आपका डिसीजन लेने में कलर कोडिंग से बहुत मदद मिलती है। आप चार्ट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, टेक्निकल इंडिकेटर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी ऐप का भी डेमो देंगे हम फिर कभी किसी और वीडियो में, लेकिन from a UI perspective, from a feature perspective application अच्छी दिखती है। कुछ दिखते हैं इसका। अगर हम रेटिंग की बात करें कि लोगों ने अभी तक रेट क्या किया है, वो है 3.4, जो कि खास नहीं आंका जा सकता। कंसर्न्स की अगर बात करें जो कि लोगों ने देखे हैं, पासवर्ड चेंज करते हुए कोई दिक्कत आएगी, बड़ी समस्या नहीं है, लेकिन लोगों को आई है। वहीं पे जब आप चार्ट्स का इस्तेमाल करेंगे तो अगर आपका फ़ोन थोड़ा कम एमबी का है, मतलब कम रादर मेमोरी का है, रैम का है, तो उस केस में आपको ऐप चार्ट फ्रीज़ हो सकती है, मतलब हैंग हो सकती है, तो वहाँ दिक्कत आएगी। ऐप की परफॉर्मेंस में कुछ इश्यूज देखे गए हैं कि ऐप थोड़ा स्लो चलती है कई बार, हमेशा नहीं, कई बार। हमें ये दिक्कत नहीं आई कि स्क्वायर ऑफ करने में दिक्कत आए या स्क्वायर ऑफ ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट ना हो, लेकिन कुछ यूज़र्स ने ये इशू फेस किया है। हम खुद से वैलिडेट नहीं कर पाएंगे, बट कुछ यूज़र्स का कंसर्न है तो हमारा बताना आपको एक तरीके का रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाता है, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको वो इशू ना आए। एप्लीकेशन हालांकि अगर एक पिक करनी हो, अगर आप बिगिनर हैं तो ऐप से शुरू कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस ना रखिए। 3.4 रेटिंग आपको थोड़ा आइडिया भी देती है। हालांकि रेटिंग डायरेक्टली नंबर बेस पे अगर आप डिसीजन लेते हैं तो शायद आ, काम नहीं बनता, क्योंकि रेटिंग खरीदी जा सकती है। तो ऑनेस्टली आप खुद ट्राई कीजिए, हम हमें कहेंगे तो हम भी इसका डेमो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी बहुत दिक्कतें हर ऐप में होती हैं। अब ये बात हो गई ट्रेडिंग ऐप्स की। अब बात आती है खर्चों की। अब Account Opening इनके केस में फ्री है। एएमसी इनका पर ईयर का कोई प्लान नहीं है, ये वन टाइम एएमसी लेते हैं। नाइन नाइन नाइन, नौ सौ निन्यानवे रुपये आपसे चार्ज करेंगे। जब आप ई के वाई सी, जब आप ऑनलाइन अकाउंट खोलेंगे तभी आपसे चार्ज कर लेंगे। वो फॉर एवर का एएमसी है, तो आपको बार बार इसमें खर्चा देना नहीं पड़ेगा। वन टाइम कॉस्ट आपका देना है, वो दे के आप अपनी कॉस्टिंग से फ्री हो सकते हैं। अब बात आती है ब्रोकरेज की, जो कि रेगुलर खर्चा होता है। अब ब्रोकरेज भी वेरी करता है कि आप कितनी ट्रेडिंग करते हैं, क्या ट्रेड टर्नओवर है आपका, उसके ही बेस पे स्लैब्स बनती हैं। अगर हम बाय डिफ़ॉल्ट बात करें तो डिलीवरी में पॉइंट थ्री परसेंट, इंट्राडे में point zero three percent, futures में भी पॉइंट ज़ीरो थ्री, लेकिन ऑप्शन ट्रेडिंग में आपको पचास रुपये प्रति लॉट के हिसाब से देना पड़ेगा।
दस लॉट उठाएंगे तो पाँच सौ रुपया लग जाएगा। थोड़ा सा महंगा है उस मामले में, तो ऑप्शन ट्रेडिंग वाले शायद इसको पसंद ना करें। नेगोशिएट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि नेगोशिएशन सर्टेनली हर ब्रोकर देता है, लेकिन बोलेगा नहीं, आपको खुद ही बोलना पड़ेगा। ये हर सेगमेंट पे नेगोशिएशन हो सकती है, ज़रूरी नहीं कि सिर्फ इसी सेगमेंट की बात करें। अब हो गई खर्चों की बात। डीपी चार्जेस इसके केस में है साढ़े उन्नीस रुपये, वेरी कर सकते हैं ब्रोकर की पॉलिसी के ऊपर, लेकिन आज की तारीख में जो हमें इंफॉर्मेशन मिली है उसके बेस पे यही नंबर है। आ, उसके बाद बात आती है Customer Service की, सपोर्ट की। चैटिंग की फैसिलिटी देते हैं, हालांकि ऑटोमेटेड चैट होती है ज़्यादातर, तो इसमें आपको पर्सनलाइज्ड कम्युनिकेशन नहीं मिलेगा। ऑफलाइन ब्रांचेज़ हैं, फुल सर्विस ब्रोकर है तो आपके आसपास आपको इसका ऑफिस मिल सकता है। अगर स्पेसिफिकली बात करें तो 500 से ज़्यादा इनकी ब्रांचेज़ हैं इनके अनुसार, जो कि आज की तारीख में नंबर है। इसके अलावा ऑफलाइन ब्रांचेज़ के अलावा आप इनको फ़ोन कर सकते हैं। फ़ोन करेंगे तो आप डिपेंड करता है किस तरह की इशू है आपको, सपोर्ट इशू है, टेक्निकल इशू है, अकाउंट इशू है, उसके बेस पे कर सकते हैं। वेबसाइट पे मोबाइल नंबर जो दिए गए हैं इतने रिस्पॉन्सिव नहीं हैं, लेकिन जो लैंडलाइन नंबर्स हैं उन पे आप विश्वास करके फ़ोन कर सकते हैं। वहाँ पे रिस्पॉन्स भी अच्छा है और बात करने का समझ भी है कि जो भी आपको इशू है वो स्पेसिफिकली आपको बता पाएंगे। फॉर एग्जांपल, अगर आपको मोबाइल ऐप में इशू आ रहा है तो वो आपको एनी डेस्क कोई भी सॉफ्टवेयर के थ्रू स्क्रीन शेयर करके इशू फिक्स करने में भी हेल्प कर सकते हैं। व्हाट्सएप सपोर्ट इनका है तो सही, लेकिन जवाब नहीं आता, तो वहाँ पे दिक्कत देखी गई है। आप इनकी वेबसाइट पे जाके फॉर्म भी भर सकते हैं जिसके बेस पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं रिस्पॉन्स आएगा। लेकिन सिवाय लैंडलाइन के जो इनके फ़ोन नंबर दिया गया है, एक ही नंबर दिया गया है, उसके अलावा बाकी के जो कम्युनिकेशन चैनल है वो इतने रिस्पॉन्सिव नहीं है। मेल भी ऑफकोर्स इनको आप कर सकते हैं। और जहाँ तक मार्जिन की बात है, डिपेंड करता है ऑफकोर्स स्क्रिप्ट के ऊपर। इंट्राडे में अप टू ट्वेंटी टाइम्स तक जा सकते हैं, डिलीवरी में ज़्यादा मार्जिन मिलेगा नहीं आपको। फ्यूचर एंड ऑप्शंस में फोर टू फाइव टाइम्स, वो भी सेलिंग में आ, आपको ऑप्शंस में मिल सकता है, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो जहाँ तक मार्जिन की बात है, ज़्यादा उम्मीद इस ब्रोकर से मत रखें। हालांकि सेबी की मार्जिन पॉलिसी के आने के साथ काफ़ी चीज़ें वैसे ही चेंज होने वाली हैं हर ब्रोकर के साथ, तो उस चीज़ में भी है। ब्रैकेट ऑर्डर में मार्जिन अलग रहेगा, कवर ऑर्डर में अलग, जनरली जो होता है। तो मार्जिन पॉलिसी में भी ये कोई खास विनर नहीं दिखता। तो अब ये ब्रोकर है किसके लिए? देखिए, अगर आप नए हैं मार्केट में, आपको थोड़ी बहुत सेंस चाहिए मार्केट की, थोड़ा बहुत ब्रोकरेज देने को तैयार हैं और ठीक ठाक आपको ऐप चाहिए, ठीक ठाक Customer Service चाहिए, ऑफलाइन प्रेजेंस चाहिए, तो आप इसके साथ जा सकते हैं। इसको आप ठीक ठाक ब्रोकर कह सकते हैं, ना बहुत ख़राब ना ही बहुत अच्छा। ज़्यादा ब्रांडिंग ये करते नहीं है, इनका कोई ख़ास यूएसपी जो इनको डिफ्रेंशिएट करता है, अलग करता है बाकी ब्रोकर से, ऐसा कुछ नहीं दिखा। एक ही चीज़ दिखती है कि इनका लाइफ टाइम एएमसी का एक प्लान है नौ सौ निन्यानवे रुपये का। Account Opening और एएमसी फॉर एवर कवर हो जाती है उसमें। तो अगर आपको लॉन्ग टर्म लेवल पे इन्वेस्टमेंट्स करनी है, ज़्यादातर ट्रेडिंग नहीं करनी, कुछ स्टॉक्स खरीदने हैं और उसके बाद एएमसी के खर्चे नहीं देने, तो उस पर्टिकुलर लेवल पे ये ठीक लगता है। लेकिन उसके अलावा ज़्यादा प्रोपोजिशंस इसके पास अभी की तारीख में हमें नहीं दिखी, ना ही ट्रेडिंग ऐप्स में, ना ही सपोर्ट में, ना ही मार्जिन में और ना ही किसी बाकी अदर सेगमेंट में। तो दोस्तों अगर आप इनके क्लाइंट रहे हैं तो सर्टेन लेवल पे आप अपना फीडबैक नीचे कमेंट्स के जरिए बता सकते हैं, ताकि हमें रियल आइडिया भी मिले एट द सेम टाइम कि आज की तारीख में क्या इसका सिचुएशन चल रहा है। और अगर आप हमसे कुछ मदद चाहते हैं स्टॉक ब्रोकर के सिलेक्शन के लिए तो वो भी आपको एज यूजुअल हम मदद कर सकते हैं। इस वीडियो में ProfitMart के रिव्यू में दोस्तों बस इतना ही। होपफुली आपको सारी इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। अगर कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन है तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं, will certainly try to get back to you. और एज यूजुअल अगर ये वीडियो पसंद आई हो लाइक कीजिए, शेयर कर देंगे तो शायद किसी और का भला भी हो जाए, आपका तो मोस्ट मोस्ट लाइकली हो ही गया है। और A Digital Blogger को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, याद रखें अभी प्रेस कर दें ताकि अगली जो वीडियोस देखें या पिछली जो भी वीडियोस हुई हैं स्टॉक मार्केट के ऊपर, स्टॉक ब्रोकर के ऊपर, सेबी की न्यूज़ के ऊपर, Trading Platforms के ऊपर, मार्जिन पॉलिसीज़ के ऊपर, जो भी बातें होती हैं स्टॉक मार्केट की पूरे यूट्यूब पे सिर्फ A Digital Blogger पे ही होती हैं। Thank you so much for watching the video. Bye.